तो वेरी गुड इवनिंग एवरीवन, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी लोग? अ, असल में आज सर को बहुत अर्जेंट मेडिकल रीजन की वजह से घर जाना पड़ा, इसके चलते आज सर की क्लास नहीं हो रही है, ठीक है। सो उसके लिए असुविधा के लिए खेद है, लेकिन आप लोगों के लिए ज़ीशान सर की क्लास अभी चलेगी मैप की, और ये मैप की डेमो क्लास है। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि डेमो क्लास देखना चाह रहे थे कि सर आखिर मैप कैसे करा रहे हैं, मैप की क्लास आखिर कैसे चल रही है। तो अभी आप लोग OCEANIA के बारे में समझेंगे ज़ीशान सर से, पूरी की पूरी कंप्लीट क्लास है। उसमें आप देखेंगे कि किस तरीके से जो है OCEANIA को समझाया है मैप के थ्रू डॉक्टर ज़ीशान सर ने, बहुत शानदार तरीके से, है ना। और आप लोग सेशन को एक बार शेयर कर लो जल्दी से जल्दी, जिसने भी अभी सेशन को शेयर नहीं किया है। इसके बाद ज़ीशान सर की क्लास होगी लाइव क्लास, है ना। ये क्लास आपकी एक रिकॉर्डेड क्लास और लाइव के तौर पे ही होगी, लेकिन ये किससे संबंधित है? मैप सीरीज से संबंधित है। आपको मैं इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दे देता हूं। इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये है कि आप लोगों के लिए आज, आज एक सुनहरा मौका फिर से आया। एक्चुअली बहुत सारे स्टूडेंट ये बोल रहे थे कि सर हमने ना जब आपने ऑफर निकाला था तो हमने बैच परचेज नहीं कर पाया। बहुत सारे स्टूडेंट की एक बात थी, है ना। बहुत सारे स्टूडेंट ने ये बोला था कि सर वो बैच का परचेस नहीं कर पाए थे डिस्काउंट प्राइस पे, है ना। तो सुन लो, अभी जिसने भी परचेस नहीं कर पाया तो उसके लिए आज रात 12 बजे तक, है ना, रात 12 बजे तक डिस्काउंट ऑफर है। डिस्काउंट ऑफर में क्या है सुन लो, किस किस चीज पे डिस्काउंट है वो जल्दी से देख लो एक बार। सो, आपके लिए जो हिंदी की टेस्ट सीरीज है, मतलब हिंदी मीडियम में जो टेस्ट सीरीज है जिसे हम लोग संकल्प टेस्ट सीरीज के नाम से जानते हैं, तो संकल्प टेस्ट सीरीज जो है हिंदी माध्यम में 349 की आज मिलेगी आपको, तुरंत आप परचेस कर सकते हो। इंग्लिश मीडियम की यदि आपको टेस्ट सीरीज लेना है uppcs की तो ये आपको 499 की मिलेगी। मैप सीरीज यदि आज आप लेते हो, मैप की क्लास देख लो आराम से इत्मीनान से, और ये समझो यदि आपने मैप सीरीज ढंग से देख ली पूरी मैप सीरीज तो बहुत सारी ज्योग्राफी बहुत आसान हो जाएगी आपको। मैं रियल बता रहा हूं आपको, ठीक है। आप पूरी क्लास देखना तब समझ में आएगा आपको ये बात। सो मैप सीरीज आप, आप आज, वैसे इसका, अ, 699 प्राइस होता है, लेकिन आज 349 में हो जाएगा। और उसके बाद सी सेट पे भी आपको भारी डिस्काउंट है, तो आप ट्रिपल नाइन में इसको कर सकते हो। वैसे 2500 रुपए इसकी फीस होती है, ठीक है। तो आप लोग अब सर की क्लास देखो पूरी, डॉक्टर ज़ीशान सर की बहुत शानदार क्लास होने वाली है, बहुत कल तक रखो सर, ठीक है। चलो ठीक है, आप लोगों के कहने पे, आप लोगों के कहने पे वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, कल 12 बजे तक, कल रात के 12 बजे तक, कल रात 12 बजे तक, कल रात 12 बजे तक, चलो आज की जगह कल रात 12 बजे तक ये आपके लिए है। फटाफट जल्दी जिसने भी नहीं लिया है अभी ले लो, डिस्काउंटेड प्राइस है। और आप लोगों के लिए पूरी अपने आप को ये देखो कि आखिर हम कितने पानी में हैं। जो पढ़ रहे हो उसको टेस्ट भी करते चलो, टेस्ट नहीं करोगे तो कोई फायदा नहीं होगा।
सो, अभी आपके लिए कितने घंटे के लिए सर? कल रात 12 बजे तक के लिए पूरा ये डिस्काउंट है। आप लोग इस डिस्काउंट का फायदा उठाओ। जितने भी साथी लोगों ने परचेस नहीं कर पाया था, जितने भी दोस्त भाई बहन सभी लोगों को तुरंत बता दो फटाफट, आप लोगों के लिए ये डिस्काउंट रखा गया। अब आप OCEANIA को समझेंगे और मैप सीरीज की ये क्लास है, मैप सीरीज को आप बहुत इत्मीनान से देखेंगे। देखिए आप कितना जबरदस्त क्लास चल रहा है, ठीक है। चलो सो जल्दी से आप क्लास को ज्वाइन करो आप लोग। अब
जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, घर पर होंगे, सुरक्षित होंगे। दोस्तों मेरा नाम डॉक्टर ज़ीशान है, मैं आपका स्वागत करता हूं exam drishti प्लेटफॉर्म पे। आप जानते हैं जैसे कि आज हमारी मैप सीरीज स्टार्ट हो रही है। मैप सीरीज में मैं आपको सारे क्वेश्चंस कराऊंगा, सारे मैप्स कराऊंगा। यहाँ कॉन्टिनेंट के हिसाब से सबसे पहले हमारे पास मैप सीरीज को 100 प्लस मैप्स आपके होंगे 70 प्लस आवर्स के अंदर। उस मैप सीरीज के अंदर आपको समझना क्या है, देखना क्या है, आज आपके पास आप देख सकते हैं हम किस तरह करेंगे। आज कोशिश करूंगा कि आपका ऑस्ट्रेलिया नाम का एक कॉन्टिनेंट कंप्लीट कर दूं और आप देखेंगे मैं किस तरह करूंगा, मतलब कुछ भी नहीं रह जाएगा बाकी एग्जाम के पर्सपेक्टिव से सब कुछ कवर हो जाएगा यहां पर one by one systematically. And देखिए वीडियो को, समझ में आएगा हम लोग किस तरह से इसको स्टार्ट करते हैं, क्या क्या पढ़ना होता है, क्या नहीं पढ़ना होता है, कहां से क्वेश्चन आते हैं, कहां से नहीं आते। ठीक है, चलिए दोस्तों देखते हैं। आज मैं आप OCEANIA, OCEANIA के अंदर हमारे पास ऑस्ट्रेलिया आता है। ऑस्ट्रेलिया OCEANIA का सबसे बड़ा कंट्री है। पहले ऑस्ट्रेलिया नाम का एक कंट्री हुआ करता था, सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री आज भी है, सॉरी सिक्स्थ लार्जेस्ट कंट्री आज भी है, सेवेंथ लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट था ऑस्ट्रेलिया। बाद में क्या हुआ 2015 में यहाँ पर सोचा कि ऑस्ट्रेलिया के आसपास छोटे छोटे आइलैंड्स हैं, उनका क्या किया जाए। उन सब आइलैंड्स को हमने क्या नाम है एक टापू बनाया, एक नया कॉन्टिनेंट बनाया OCEANIA. OCEANIA के अंदर 14 कंट्री आती हैं, 14 कंट्रीज। उसका सबसे बड़ा कंट्री ऑस्ट्रेलिया है। उसके बाद New Zealand, Fiji, Solomon Island, Melanesia island, Tonga, French Polynesia, Papua New Guinea, Marshall Island, बहुत सारे छोटे छोटे आइलैंड्स को काउंट करके हमने इस पर रख दिए। देखते हैं, देखिए सबसे पहले हमारे पास यहां पर आपको मैप का स्टार्टिंग करने वाले हैं चीजों को। देखिए आपके सामने चीजें हैं, आप देख सकते हैं। हमारे पास सबसे पहले बेसिक कॉन्सेप्ट आता है, हमारे पास महाद्वीप कितने हैं, कॉन्टिनेंट कितने हैं। अभी हम बुक के हिसाब से देखेंगे तो हमारे पास 7 महाद्वीप है, 7 कॉन्टिनेंट। दोस्तों देखिए सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट हमारे पास कौन सा, एशिया सबसे बड़ा महाद्वीप है, सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट एशिया है। दूसरे नंबर का कॉन्टिनेंट एरिया वाइज हमारे पास कौन सा है, अफ्रीका दूसरा बड़ा कॉन्टिनेंट है हमारे पास। नॉर्थ अमेरिका तीसरा बड़ा कॉन्टिनेंट है हमारे पास। फिर उसके बाद साउथ अमेरिका चौथा बड़ा कॉन्टिनेंट है। उसके बाद पांचवा बड़ा कॉन्टिनेंट हमारे पास आता है अंटार्कटिका। कौन सा है? अंटार्कटिका पांचवा बड़ा कॉन्टिनेंट है। छठा बड़ा कॉन्टिनेंट हमारे पास जो होता है वो कौन सा है? यूरोप है। और सातवां बड़ा कॉन्टिनेंट OCEANIA, ये रहा, एक ही कलर में आप देख पा रहे हैं यहाँ OCEANIA, ये पूरा।
ठीक है, OCEANIA कह दो या ऑस्ट्रेलिया कह दो, OCEANIA मैंने आपको बोला तो ये सब चीजें आ जाएंगी इसके अंदर। दोस्तों करंट अफेयर्स की अगर बात करें तो करंट अफेयर्स में अभी रिसेंटली 2017 में एक नया कॉन्टिनेंट खोजा गया है, जीलैंडिया। जीलैंडिया की लोकेशन क्या होगी? ये समुद्र के अंदर है, जो न्यूजीलैंड दिख रहा है, न्यूजीलैंड के नीचे समुद्र के अंदर 94% है, 6% ऊपर की तरफ निकला है यहाँ पर जीलैंडिया। पर वो करंट अफेयर्स के पर्सपेक्टिव से देखते हैं। तो सात महाद्वीप हमारे पास ये रहे, सेवन कॉन्टिनेंट सीक्वेंस में एरिया वाइज क्षेत्रफल की दृष्टि से यहां पर सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया, दूसरा बड़ा महाद्वीप क्षेत्रफल से अफ्रीका, तीसरा बड़ा महाद्वीप उत्तरी अमेरिका, चौथा बड़ा महाद्वीप दक्षिण अमेरिका, पांचवा बड़ा महाद्वीप अंटार्कटिका, छठा बड़ा महाद्वीप यूरोप और सातवां बड़ा महाद्वीप हमारा मतलब सबसे छोटा महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया या OCEANIA ये रहा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अब सवाल आता है हम इसमें क्या पढ़ने वाले हैं, हमारे पास क्वेश्चन क्या है, हम इसमें क्या पढ़ेंगे। ठीक है, इस टॉपिक में हम देखेंगे ऑस्ट्रेलिया में कितने राज्य हैं, उसकी राजधानियां क्या-क्या हैं और राज्य का नाम क्या-क्या है। यहाँ ऑस्ट्रेलिया के आसपास सारी वाटर बॉडीज क्या, हमारे पास वाटर बॉडीज कौन-कौन सी हैं, कौन-कौन सी लेक्स हैं, डेजर्ट कौन से हैं, प्लेटूज कौन से हैं, प्लेन्स कौन से हैं, पेनिनसुला कौन से हैं ऑस्ट्रेलिया में, कौन से पर्वत पड़ते हैं, माउंटेन, ऑस्ट्रेलिया का क्लाइमेट कैसा रहता है, जलवायु कैसी रहती है, ऑस्ट्रेलिया का नेचुरल वेजिटेशन, प्राकृतिक वनस्पति किस प्रकार से है, ऑस्ट्रेलिया में कौन-कौन सी पवनें चलती हैं और ऑस्ट्रेलिया के अंदर हमारे पास जनजाति कौन सी पाई जाती है। यहाँ ये सब हम ऑस्ट्रेलिया में करने वाले हैं। इसका मतलब आज की क्लास में हमारे पास पॉसिबिलिटी है कि हमारा एक कॉन्टिनेंट कंप्लीट हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया, पर इस एक कॉन्टिनेंट के अंदर कम से कम, कम से कम आपके पास 7 से 8 मैप आज ही हो जाएंगे। ठीक है, देखते हैं। ये ऑस्ट्रेलिया के राज्य हैं और ये इसकी राजधानियां हैं ऑस्ट्रेलिया के राज्य की। अब मैं आपको इसको राजधानियां बताता हूं कैसे कैसे राजधानियां हम देखेंगे। देखो ये ऑस्ट्रेलिया का मैप है, जैसे आप जानते हैं इंडिया, इंडिया के अंदर हमारे पास बहुत सारे स्टेट्स हैं, हमारे पास 28 स्टेट्स हैं, ठीक है, हमारे पास, और यूनियन टेरिटरीज है हमारे पास। अब देखिए ध्यान से, इसी तरह ये स्टेट है, राज्य है, वहां प्रोविंसेस कहते हैं, प्रांत कहते हैं। एग्जाम्पल, ये ऑस्ट्रेलिया का एक राज्य है, इसको कहते हैं पश्चिमी Australia, western Australia, western Australia, ये एक राज्य का नाम है पश्चिम ऑस्ट्रेलिया, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया। ये है हमारे पास ऑस्ट्रेलिया का नॉर्दर्न टेरिटरी, उत्तरी प्रांत, नॉर्दर्न टेरिटरी को कहते हैं हम लोग उत्तरी प्रांत, उत्तरी प्रांत, ठीक है। यहां पर यह है साउथ ऑस्ट्रेलिया, साउथ ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण ऑस्ट्रेलिया। ये वाला पड़ेगा हमारे पास यहां पर क्वींसलैंड, क्वींसलैंड, ये पड़ता है न्यू साउथ वेल्स। पहले मैं वर्ल्ड के मैप पूरे कराऊंगा, उसके बाद इंडिया में आएंगे। न्यू साउथ वेल्स, ठीक है। ये है हमारे पास यहां पर विक्टोरिया, ये अलग राज्य है विक्टोरिया। ये है राज्य तस्मानिया, तस्मानिया। इसका मतलब हमने क्या देखा, ऑस्ट्रेलिया के सारे राज्य देखे कौन कौन से हमारे पास स्टेट से। देखो एक दो तीन चार पांच छह सात, मतलब पूरे ऑस्ट्रेलिया में सात राज्य हैं और सात राज्य सेवन प्रोविंसेस जो हैं कितने बड़े बड़े एरिया में फैले हुए एक्सपैंड हैं, आप देख सकते हैं इसका एक्सपेंशन यहां पर, ठीक है। आई होप सो इतनी बात आपको क्लियर हो चुकी है यहां पर। चलिए बहुत बढ़िया, देखते हैं यहां पर इसके बारे में। अब मेरे सामने क्वेश्चन आता है कि भैया ये राज्य तो हैं हमारे पास, ये तो हमें पता है ये राज्य हैं, पर इनकी राजधानियां क्या है। वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की जो राजधानी है दोस्तों, यहां पर आपने सुना होगा एक क्रिकेट फील्ड होता है पर्थ। कौन सा होता है? पर्थ। हमारे पास वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है पर्थ। कौन सी है? पर्थ वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है। कहने को देखो मैंने यहां लिखी है राजधानी आपके सामने, ये रही किसकी राजधानी क्या है, पर मैं आपको मैप में दिखाऊंगा लोकेशन क्या है। आप लोग अपने साथ एटलस रखिए, एटलस के अंदर आप सर्च कीजिए, जो हम पढ़ रहे हैं वो जगह आपको वहीं मिलेगी एटलस के हिसाब से। एटलस रख के पढ़ोगे तो ज्यादा अच्छी तरह और ज्यादा जल्दी आप चीज कवर कर पाओगे। यहां पर नॉर्दर्न टेरिटरी की जो राजधानी है दोस्तों यहां पर इस जगह मिलेगी, यहां पर यह है डार्विन। क्या है? डार्विन। डार्विन नॉर्दर्न कैपिटल की राजधानी है। साउथ ऑस्ट्रेलिया की राजधानी आपको यहां मिलेगी इस जगह, इसको कहते हैं हम लोग एडिलेड। एडिलेड, एडिलेड यहां की राजधानी है। क्वींसलैंड, क्वींसलैंड की राजधानी है दोस्तों यहां पर मिलेगी आपको Brisbane. Brisbane, Brisbane. New South Wales की जो कैपिटल है हमारे पास यहां पर वो कौन सी है दोस्तों? यहां मिलेगी सिडनी। कौन सी मिलेगी? सिडनी, जो सबसे बड़ा शहर भी है यहां का, सिडनी। और विक्टोरिया की राजधानी दोस्तों आप सबने सुना होगा, यहां इस जगह मिलेगी मेलबर्न। मेलबर्न विक्टोरिया की राजधानी है। तस्मानिया की जो राजधानी है दोस्तों वो यहां मिलेगी इधर होबार्ट। होबार्ट, होबार्ट तस्मानिया की राजधानी है। दोस्तों मैंने आपको यहां पर बताया हमारे पास कौन से राज्य की राजधानी क्या है, सब राज्यों के बारे में बता दिया यहां राजधानी सहित। अब मेरे पास सवाल आता है कि भैया ये राज्य की राजधानी किसी लिए फेमस है या नहीं है। अपनी अपनी कॉपी में आप लोग लिखना स्टार्ट करेंगे। जो पर्थ है दोस्तों, पर्थ में क्या मिलता है? ये क्या है? कोयला, कोल और थोरियम हब है। थोरियम, थोरियम हमारा खनिज पदार्थ होता है, कोयला खनिज पदार्थ यहाँ बहुत ज्यादा मात्रा में मिलता है ऑस्ट्रेलिया में। कोल एंड थोरियम कहां पर? पर्थ में मिलेगा यहां पर, ठीक है। पर्थ में क्या मिलेगा? कोल और थोरियम एक्सपोर्टिंग हब है ये वाला, ठीक है।
डार्विन में आप लिख सकते हैं दुनिया का सबसे बड़ा meteorological observation centre, world biggest meteorological observation centre कहाँ है? डार्विन में है। अगर मैं आपको हिंदी में बात करता हूं, यहां बोलता हूं कि दुनिया का सबसे बड़ा मौसम विभाग कहां पर मिलेगा आपको? ये मिलेगा मौसम विभाग कार्यालय आपको मिलेगा डार्विन में। दुनिया का सबसे बड़ा यहां पर है डार्विन। एडिलेड में तो कुछ खास नहीं है यहां पर। इसके अलावा बात करते हैं क्वींसलैंड। क्वींसलैंड की बात करते हैं, क्वींसलैंड की राजधानी है ब्रिस्बेन। ब्रिस्बेन को कहते हैं हम लोग tourism capital of Australia. Brisbane को क्या कहते हैं? टूरिज्म, लिख लेना इस पॉइंट को, टूरिज्म कैपिटल ऑफ ऑस्ट्रेलिया, मतलब ऑस्ट्रेलिया की पर्यटक राजधानी कौन सी होती है? ब्रिस्बेन। सिडनी, ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? सिडनी। ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा शहर सिडनी। मेलबर्न, ठीक है, मेलबर्न में आपने सुना होगा हमारे पास वर्ल्ड लिविंग इंडेक्स आता है, मतलब दुनिया में कौन से शहर ऐसे हैं जो रहने योग्य हैं, जहां हम अच्छी तरह निवास कर सकते हैं, वो कौन सा है? ब्रिस्बेन। उसमें नाम आता है टॉप, मतलब टॉप थ्री में नाम है ब्रिस्बेन का, वियना का, ऑस्ट्रिया का, ऑकलैंड का। यहाँ ब्रिस्बेन दुनिया में सबसे अच्छी जगह, मतलब जलवायु के हिसाब से रहने लायक जगह कौन सी है? ब्रिस्बेन, आपके मेलबर्न, ठीक है, मेलबर्न। और होबार्ट को कहते हैं गार्डन नगरी, मतलब जो गार्डन होता है गार्डन सिटी कहते हैं होबार्ट को, ठीक है, यहाँ पर बागान नगरी कहा जाता है होबार्ट को। तो ये हमारे पास पहला मैप हो गया। सबसे पहले हमने बेसिक देखा कि ऑस्ट्रेलिया नामक जो जगह है, ऑस्ट्रेलिया में क्या-क्या मिलेगा आपको, क्या नहीं मिलेगा, वहां बात की हमने। आई होप सो इतना मैप आपने समझ लिया, एटलस में मार्क कर लिया और आपको याद भी हो गया कुछ चीजें इसके अंदर हमने क्या देखा ऑस्ट्रेलिया के अंदर। तो हमारा पहला मैप, पहली क्लास का पहला मैप कंप्लीट हुआ यहां पर। अब चलते हैं इसी मैप को लेके अगले अध्याय के तरफ, अगले चैप्टर की तरफ। यहां पर आप देखिए, यहां जो मैंने दिखाया था ऑस्ट्रेलिया, एक चीज में रह गई है आपके पास, यहां पर क्या रह गया है, जैसे एग्जाम्पल ये वाला अंदर एरिया दिख रहा है, ये वाला न्यू साउथ वेल्स। देखो सिडनी जो है ओपेरा हाउस यहां पर है सिडनी। और दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा, कैनबरा ये रही जो न्यू साउथ वेल्स में है, कौन सी? कैनबरा। ये क्या है? कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कौन सी है? कैनबरा। कैनबरा भी कहां पर है दोस्तों? ये है न्यू साउथ वेल्स नाम के राज्य में कैनबरा पड़ता है, जो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, ठीक है। और न्यू साउथ वेल्स की राजधानी क्या है? सिडनी। और सिडनी ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा नगर भी है, ठीक है। अगला दोस्तों अब आती है वाटर बॉडीज। हमारे पास ऑस्ट्रेलिया के अंदर आसपास के इलाके में कौन कौन सी वाटर बॉडीज है, आज उसके बारे में जानेंगे। एग्जाम में क्वेश्चन कैसे कैसे पूछता है यहां पर। देखिए शुरुआत करते हैं यहां पर हम लोग OCEANIA की बात कर रहे हैं दोस्तों, ये वाला जो एरिया है ये कौन सा है? न्यू गिनी आइलैंड है। पपुआ न्यू गिनी सुना होगा आपने, OCEANIA पपुआ न्यू गिनी, क्योंकि इसके दो पार्ट हैं। एक्चुअली ये वाला जो पार्ट यहां से बांटूंगा, ये वाला एरिया क्या है? इंडोनेशिया के पास है, मतलब ये एशिया के अंदर है, क्या है? इंडोनेशिया का कब्जा है इस पे, इंडोनेशिया का कब्जा है। यहां पर एक इंडोनेशिया का राज्य है कुसुम जाया, कुसुम जाया नाम का एक राज्य है इंडोनेशिया का। ये आधे आइलैंड पे कब्जा इंडोनेशिया का है। और इंडोनेशिया किसका भाग है दोस्तों? एशिया का भाग है, मतलब एशिया का कब्जा यहां पर है, ठीक है। और आधे वाले भाग पे कब्जा किसका? OCEANIA का है। इसका नाम है पापुआ न्यू गिनी। क्या नाम है? पापुआ न्यू गिनी। इस पे कब्जा किसका? OCEANIA का। मतलब एक आइलैंड पे दो दो महाद्वीपों का कब्जा है, आधे पे एशिया का कब्जा है, आधे पे OCEANIA का कब्जा है, सिंगल महाद्वीप है, सिंगल आपके पास आइलैंड पे, ठीक है। यहां पर अब दोस्तों ये पपुआ न्यू गिनी OCEANIA में है और कुसुम जाया कहां पर है? इंडोनेशिया में है, ठीक है। अब मैं बात, बात करता हूं इस पूरे आइलैंड को मिला के एक नाम से जानते हैं, न्यू गिनी आइलैंड। इस पूरे आइलैंड का नाम क्या है दोस्तों? New Guinea island, New Guinea island, New Guinea island. और ये ऑस्ट्रेलिया है। अब सवाल आता है एक वर्ड होता है जल संधि। क्या होता है? जल संधि होता है हमारे पास, यहां स्ट्रेट कहते हैं, S T R A I T strait. जल संधि मतलब होता है पानी का रास्ता दो देशों को अलग करता है या जोड़ता है, ठीक है। पानी का रास्ता, जो पानी का पतला रास्ता दो कंट्री को अलग करता है, इसके पार अलग कंट्री, इसके पार अलग कंट्री, मुझे पानी का रास्ता यहां पर ऐसे ही अगर पूछे आपसे न्यू गिनी और ऑस्ट्रेलिया के बीच में कौन सी जल संधि है, हम देख सकते हैं यहां पर पहला देखा टॉरस स्ट्रेट, टॉरस लिखा हुआ है, तो आपके लिए पहला क्वेश्चन ये वाला हो गया। यहां पर देखिए, यहां इसको कह सकते हैं हम लोग, यहां ये वाला जो एरिया है हमारे पास, इसको कहते हैं, ये बीच में जो पानी का रास्ता है टॉरस स्ट्रेट, टॉरस जल संधि। तो आपके सामने कॉपी में आप लिख सकते हैं कि न्यू गिनी और ऑस्ट्रेलिया के बीच में कौन सी जल संधि है, टॉरस जल संधि, ठीक है। यहां पर इसी तरह दोस्तों यहां पर एक सागर पड़ेगा हमारे पास, कोरल सागर, कोरल सी कहते हैं इसको, कोरल सी, कोरल सागर यहां पड़ेगा, ठीक है। इस वाले इलाके में अगर मैं बात करता हूं, यहां मिलेगा प्रशांत महासागर, पैसिफिक ओशन, पैसिफिक ओशन, प्रशांत महासागर, ये कोरल सागर है। यहां इस इलाके में आओगे तो यहां पर आपको एक हिंद महासागर मिलेगा, इंडियन ओशन, इंडियन ओशन। तो इसका मतलब दोस्तों हम एक चीज जानते हैं यहां पर कि हमारे पास ऑस्ट्रेलिया के दोनों ओर अलग-अलग महासागर हैं। कौन सा? इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन। कौन सा ओशन है? इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन, हिंद महासागर और प्रशांत महासागर यहां मिलेगा ऑस्ट्रेलिया के दोनों ओर। ठीक है, अब देखिए दोस्तों यहां पर ये कोरल सागर है। अब यहां हम बात करते हैं इस जगह, यहां पर ये वाला एरिया आप देख पा रहे हैं, यहां पर यहां से लेके यहां तक ये वाला एरिया ये, ठीक है, ये क्या है हमारे पास? दुनिया का सबसे बड़ा मूंगा है, सबसे बड़ा मूंगा है, इसको कहते हैं ग्रेट बैरियर रीफ। क्या कहते हैं? ग्रेट बैरियर रीफ। इसको पानी की बगीची भी कहते हैं। दुनिया में सबसे ज्यादा जो जैव विविधता होती है, बायोडायवर्सिटी होती है, दुनिया में सबसे ज्यादा बायोडायवर्सिटी जैव विविधता कहां पाई जाती है दोस्तों? और यहां ग्रेट बैरियर रीफ में। क्या नाम है इसका? ग्रेट बैरियर रीफ, इसको कहते हैं great barrier reef, great barrier reef. ठीक है, अब ग्रेट बैरियर रीफ की बात करते हैं दोस्तों, यहां पर ग्रेट बैरियर रीफ हमारे पास यहां पर होते हैं बृहत मूंगा रीफ, बृहत मूंगा द्वीप या रीफ कह लो इसको यहां पर। ठीक है, इसके बाद दोस्तों यहां पर इसकी लंबाई जो है करीब 1400 किलोमीटर लंबाई है। जितना बड़ा हमारे पास एक देश है इटली नाम का, इटली जितना बड़ा है उतना बड़ा सिर्फ ग्रेट बैरियर रीफ है इटली के बराबर यहां। उसके बाद दोस्तों यहां पर हमारे पास ये वाला बेल्ट आप देख रहे हैं, यहां पर मिलेगा आपको तस्मान सागर, तस्मान सी, तस्मान सागर, तस्मान सी। ठीक है, मैंने अभी बताया आपको ये ऑस्ट्रेलिया है और ये क्या है हमारा तस्मानिया, नीचे लिखा है तस्मानिया, अभी बताया लास्ट में आपने तस्मानिया। इसका मतलब सवाल एग्जाम में आता है ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को कौन सी जल संधि अलग करती है, कौन सा स्ट्रेट अलग करता है दोस्तों, उसको कहते हैं बांस जल संधि, बांस स्ट्रेट। ठीक है, ये एग्जाम का क्वेश्चन है, यहां पर पूछ चुका है एग्जाम में, ये pcs में भी आ चुका है, ये वाला क्वेश्चन ias में भी आ चुका है। ये पूछा था कि ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को अलग कौन करता है? बांस जल संधि, बांस स्ट्रेट अलग करता है, किससे करता है? ऑस्ट्रेलिया को तस्मानिया से अलग करता है। ठीक है, यहां पर इतनी बात क्लियर है। देखिए अब हमने इसमें एंट्री देखते हैं, हमने क्या क्या देख लिया इसमें। टॉरस स्ट्रेट हमने देख लिया, टॉरस स्ट्रेट किसे अलग करता है हमारे पास यहाँ न्यू गिनी और ऑस्ट्रेलिया को अलग करेगा टॉरस स्ट्रेट। कोरल सी उसके पास में हमने देखा, पैसिफिक ओशन हमने देखा, तस्मान सागर हमने देखा, बांस जल संधि हमने देखा। ठीक है, अब देखते हैं हम लोग यहाँ एनकाउंटर बे, इनविजिलेटर स्ट्रेट और स्पेंसर गल्फ, ये देख लेते हैं हम लोग यहाँ पर। इसके अलावा इंडियन ओशन हम लोग देख चुके हैं ऑलरेडी। देखते हैं देखिए अब आप देखिए दोस्तों यहां पर ये देखो, ये लेग पीस दिख रहा है, लेग टांग की तरह दिख रहा है नीचे की तरफ, लेग की तरह देखो यहां पर। उसके पास दो चीजें हैं, ठीक है। यहां पर क्या है, अब यहां पर मैं कुछ आइलैंड बना दूंगा एक, इसके लिए एग्जांपल मैं आइलैंड बनाता हूं, एक आइलैंड मिसिंग है इसमें, एक द्वीप नहीं बना इसमें, ठीक है। ये जो लेग लेग दिख रहा है यहाँ पर, इसके नीचे एक आइलैंड बना दूंगा यहाँ पर, ये वाला, ये क्या है, एक द्वीप है, ठीक है। इसका नाम है कंगारू आइलैंड। क्या है ये दोस्तों, इसको कहते हैं कंगारू। जैसे आप, आपको ऑस्ट्रेलिया में कंगारू बहुत मिलेंगे, तो ये क्या है दोस्तों, कंगारू आइलैंड है ये, कैंगरू आइलैंड, कैंगरू आइलैंड। अब मैं तीन चीज दिखाऊं, ये वाला जो येलो कलर से मार्क किया वो कंगारू आइलैंड है यहाँ पर, जो उसमें मार्क नहीं है, आपके एटलस में मिल जाएगा आपको, अगर नहीं मिलेगा तो मार्क कर लेना उसको भी, ठीक है। यहाँ पर अब देखिए, यहाँ इसके ये वाला जो एक ट्रेंच, ये वाला एरिया है, यहाँ कुछ और ये जो रास्ता गैप दिख रहा है यहाँ पर, यहाँ इसको कुछ और कहते हैं, इसको कहते हैं एनकाउंटर बे। क्या कहते हैं इसको, एनकाउंटर बे, एनकाउंटर बे कहा जाता है इस गैप को, जहां पर एडिलेड है, एडिलेड साउथ ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, वहां एनकाउंटर बे आपको मिल जाएगा इस जगह, ठीक है, यहां पर। उसके बाद दोस्तों ये क्या है ऑस्ट्रेलिया और ये क्या है कंगारू आइलैंड। ऑस्ट्रेलिया और कंगारू आइलैंड के बीच में एक जल संधि है, ठीक है। यहां पर ऑस्ट्रेलिया कंगारू आइलैंड के बीच में यहां पर इस जगह, इस जगह एक जल संधि है ऑस्ट्रेलिया कंगारू आइलैंड के बीच में, इसको कहते हैं इनविजिलेटर स्ट्रेट। क्या कहते हैं, इनविजिलेटर स्ट्रेट, इनविजिलेटर जल संधि। पानी का रास्ता अलग कर रहा है इन दोनों को, ऑस्ट्रेलिया और कंगारू आइलैंड के बीच में एक जल संधि है, इनविजिलेटर स्ट्रेट होता है यहां पर, ठीक है। अब यहां पर ये वाला देखो, ये बे हो गया एक, इसके बाद ये वाले खाई दिख रही है, एंट्री दिख रही है ये वाली, इसको हम कहते हैं स्पेंसर गल्फ। ये क्या होता है, स्पेंसर गल्फ। स्पेंसर गल्फ इस वाले ट्रेंच को कहते हैं। मतलब जो ये लेग पीस दिख रहा है इसके इधर भी खाइए, इधर भी खाइए, इधर वाले जो ट्रेंच है हमारे पास कौन एनकाउंटर बे पड़ेगा और ये पड़ेगा Spencer Gulf, Encounter Bay Spencer Gulf पड़ेगा। और फिर इसके नीचे आइलैंड कैंगरू आइलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो एरिया आप देख पा रहे हैं इसको कहते हैं इनविजिलेटर स्ट्रेट कहते हैं। आप एटलस में ढूंढोगे आपको मिल जाएगा, ये सब समुद्र के अंदर है, ठीक है। तो हमने पूरा नॉर्दर्न पार्ट से लेके ईस्टर्न पार्ट से लेके सदर्न पार्ट तक आ चुके हैं इसके अंदर, ठीक है। इसके बाद देखो ये वाला जो एरिया दिख रहा है, ये वाला ट्रेंच जो ये खाई दिख रही है, ये वाला एरिया जो कर्व दिख रहा है, इसको कहते हैं Great Australian Bight, Great Australian Bight.
ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट कहते हैं यहाँ पर बाइट, ठीक है, इसको इंग्लिश हिंदी में बाइट ही बोलेंगे। यहाँ पर बाइट एक तरह की जल संधि तो नहीं बोलते एग्जैक्टली हम इसको, एक तरह का सागर है, छोटा सा कितना सागर जो दो चीज दो, दो टापू को अलग करेगा यहाँ पर ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट। अब देखो दोस्तों यहाँ से घूमकर आप कहाँ आ गए, यहाँ पर आपने कहा ये दांत निकले, दांत दो तीन दांत निकले होंगे आपके मैप के अंदर यहाँ इस जगह, ठीक है। इसको कहते हैं, देखो दांत किसके होते हैं यहाँ पर समुद्र के अंदर, शार्क के होते हैं, तो उसको कहते हैं शार्क बे, शार्क बे कहते हैं इसको। यहां पर जो आपको ये दो तीन दांत की तरह दिख रहे होंगे ये क्या है, शार्क बे, शार्क बे, ठीक है। शार्क बे से थोड़ा सा ऊपर की तरफ आओ, यहां पर थोड़ा ऊपर, यहां पर ये वाला एरिया, ये बेल्ट आप देख रहे हैं यहां पर, इसको कहते हैं 80 माइल बीच। क्या कहते हैं इसको, यहां देखना आपको मिलेगा समुद्र में 80 माइल बीच, 80 माइल बीच ये रहा, ठीक है। 80 माइल बीच आपके सामने यहाँ पर ये जो मोड़, मोड़ दिख रहा है आपको, मोड़, ये वाला मोड़ इस तरह से है, ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट हो गया, ये शार्क बे हो गया, ये हमारे पास क्या हो गया, 80 माइल बीच हो गया यहाँ पर, 80 माइल बीच हमारे पास यहाँ आपको मिल जाएगा और आप देख पाओगे इजीली 80 माइल बीच कहाँ पर है। तो मैंने आपको मार्क कर दिया, आई होप सो आपको एटलस के अंदर सब चीजें अच्छी तरह से मार्क हो रही हैं, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कौन सी कौन सी जगह है हमारे पास यहाँ पर। चलिए बहुत बढ़िया, आगे देखते हैं, ठीक है। अब देखिए 80 माइल बीच से मैं थोड़ा सा ऊपर की तरफ आऊंगा तो कोई ये वाला कट दिख रहा है, ये वाला, ये वाला जो कट दिखेगा आपको, ये वाला कट इस तरह से एक ही कट मिलेगा आपको मैप में, तो उसको कहेंगे हम लोग जोसेफ बोनापार्ट गल्फ। क्या बोलते हैं इसको, जोसेफ बोनापार्ट, बोनापार्ट गल्फ, इसका नाम है जोसेफ बोनापार्ट गल्फ। आप एटलस में देखोगे आपको मिल जाएगा। एटलस कौन सी लेनी है, ऑक्सफोर्ड स्कूल एटलस ले लेना या तो, या ओरिएंट ब्लैक स्वान। यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो दोनों चाहिए, यूपीएससी के लिए दोनों चाहिए, ऑक्सफोर्ड स्कूल एटलस या ओरिएंट ब्लैक स्वान एटलस, ठीक है। तो हमारे पास ये जोसेफ बोनापार्ट गल्फ हो गया। जोसेफ बोनापार्ट गल्फ के जस्ट ऊपर की तरफ देखोगे यहां मिलेगा आपको तिमूर सागर, यहां मिलेगा तिमूर लेस्टे, तिमूर सी, ठीक है। यहां पर तिमूर सागर यहां मिलेगा आपको, तिमूर सागर, ठीक है, तिमूर सी यहां मिलेगा। इसके बाद देखो जब जोसेफ बोनापार्ट ऊपर के देखो यहां पर क्या है, ऊपर से नीचे अरहम लैंड है, अभी बताऊंगा अरहम लैंड क्या होता है। ये वाला जो एरिया का सपाट वाला फ्लैट, फ्लैट रीजन दिख रहा है आपको, ये वाला, ये कौन सा, अराफुरा सी, कौन सा ये अराफुरा सी, इसके ऊपर हम लिख देंगे यहां पर अराफुरा सी, ये वाला एरिया अराफुरा सागर, ठीक है। अब अराफुरा सी के बाद यहां पर आपको ट्रेंच खाई दिख रही है, ये वाली खाई, ठीक है, इसको बोलते हैं गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया। इसको क्या बोलेंगे हम लोग, gulf of Carpentaria, gulf of Carpentaria, Gulf of Carpentaria. तो दोस्तों हमने क्या देखा, वाटर बॉडी के अंदर आप देख सकते हैं, मैंने वाटर बॉडी में आपको मतलब स्टार्टिंग से अगर मैंने क्या किया, मैंने कुछ भी बीच में से नहीं लिया, मैंने सिस्टमेटिकली चला, उत्तर से लिया, मैंने बोला न्यू गिनी से और ऑस्ट्रेलिया के बीच में टॉरेस स्ट्रेट है, वहां से शुरू करा। टॉरेस स्ट्रेट के पास पड़ता है ग्रेट बैरियर रीफ पड़ता है, उसके पास पड़ेगा कोरल सागर पड़ता है, इधर प्रशांत महासागर पड़ेगा पैसिफिक ओशन, उसके नीचे हमारा तस्मान सागर पड़ेगा, फिर ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को अलग करता है हमारे पास यहाँ पर कौन सा बांस स्ट्रेट करता है। बांस स्ट्रेट के बाद ट्रेंच पड़ता है, तीन चीजें पड़ी वहां पड़ी, कौन सा एनकाउंटर बे पड़ेगा, यहाँ इनविजिलेटर गल्फ पड़ेगा, और फिर उसके बाद स्पेंसर गल्फ पड़ता है हमारे पास, यहाँ पर आपको मिलेगा। फिर आपके पास ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट आपको यहाँ मिलेगा, उसके बाद हम ऊपर गए, यहाँ शार्क बे मिलेगा, 80 माइल बीच मिलेगा, ठीक है, उसे टिमूर सागर मिलेगा, उसके बाद जोसेफ बोनापार्ट गल्फ मिलेगा, और फिर अराफुरा सागर मिलेगा और गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया मिलेगा। तो ये हमने क्या देखा, वाटर बॉडीज में हमने एक एक करके सिस्टमैटिक देखा। अब कभी एग्जाम में आपसे पूछता है गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया कहां पर है, आपको पता है कहां पर है गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया, ऑस्ट्रेलिया के अंदर। अराफुरा सागर कहां है, ऑस्ट्रेलिया के पास पड़ता है, ठीक है। तिमूर सागर ऑस्ट्रेलिया के ऊपर है, ठीक है, तिमूर सी भी ऑस्ट्रेलिया के ऊपर है, तिमूर सागर यहाँ पर। शार्क बे कहां पर है, स्पेंसर गल्फ कहां पर है, इनविजिलेटर गल्फ कहां है, तो मार्क करने में दिक्कत नहीं होगी आपको, इजीली आप मार्क कर पाओगे। यहाँ थोड़ा पॉज लेते हैं, इसके अंदर दो मैप हो गए आपके, कौन सा प्रोविंसेस वाला और दूसरा मैप आपका कौन सा हो गया, ये वाला वाटर बॉडीज वाला। एटलस में मार्क कर लोगे तो आपके लिए वो बेटर रहेगा एटलस के अंदर यहां पर, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, एटलस के अंदर आप लोग मार्क कर सकते हैं अपने अपने एटलस निकाल के, या फिर आप अपना पेज ला, वो ला सकते हैं, क्या कह सकते हैं हम लोग यहाँ पर, आ, आप लोग उसको परचेज कर सकते हैं आ, बाजार से, एक एक दो दो रुपए के मैप आते हैं, मैप में एंट्री कर सकते हैं आप साथ साथ ही, ठीक है। ये कोई तरीका आसान है, आपकी फाइल बना लेना अच्छी तरह से, होता है ना, ब्लैक पेज इधर लगा दिया, व्हाइट पेज इधर लगा दिया, ब्लैक पेज पे हमारे पास मैप चिपका दिया, एंट्री कर करके और साइड में लिख दिया ये हमने ये, ये लिखा है इस मैप में, फिर अगली स्लाइड कर दिया, अगला पेज करा, बचपन में कर देते, वो आपका जिंदगी भर के लिए हो जाएगा, लाइफ टाइम के लिए। ये मैप आपका इंडिया में इस्तेमाल होगा, वर्ल्ड में, वर्ल्ड के मैप करा रहा हूँ, वर्ल्ड के अब आप बात, बात करेंगे, इंडियन ज्योग्राफी एक्सप्लेन कर रहे हो तो उसको डीमार्केट कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, you can demarcate it anywhere else, ठीक है। यहाँ चलिए आगे देखते हैं। तीसरा लेक्स। दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के लेक्स इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ऑस्ट्रेलिया की झीलें इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। यहाँ सिर्फ एक झील याद रखना ऑस्ट्रेलिया के अंदर, कौन सी, आयर झील। कौन सी, आयर, जो ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ी झील है। Eyre is the biggest lake of Australia यहाँ पर, ठीक है। तो आप जानते हैं आयर मैंने लिखा है यहाँ पर, मैं दिखा देता हूँ, इसलिए इंपॉर्टेंट नहीं है, मैंने लिख दिया इसमें ऑलरेडी, आप देख सकते हैं ऑस्ट्रेलिया की झील, तीसरा मैप हमारा ये रहा, ठीक है। अब एक कॉन्टिनेंट के अंदर कितने सारे मैप यूज हो सकते हैं आप खुद देख सकते हैं।
आपने देखा, मैंने बताया था ये वो ऊपर वाला एरिया हमारे पास कौन सा था, नॉर्दर्न टेरिटरी, वहां आपको मिलेगा लेक वुड मिल जाएगा, लेक अमेडे साउथ में आ जाएगा सदर्न ऑस्ट्रेलिया में, लेक वुड, लेक आयर सबसे बड़ी लेक ये आयर है, ठीक है, लेक फ्रोम, टॉरेंस और Gardiner, Lake Frome, Lake Torrens and Lake Gardiner. Lake Disappointment West Australia में Disappointment, Lake Carnegie, Lake Austin, Lake Barley और लेक मूर, बार्ली और मूर। आप देख सकते हैं मैंने इसके नाम सब जगह आपको यहां पर देखो, आप मैप में देखना आपको ये लोकेशन मिल जाएगी। अगर मैं बात करता हूं यहां पर, तो यहां तो मैंने आपको बताया है, यहां पर ये हमारे पास क्या लेक्स के नाम है, ठीक है, आप देख सकते हैं लेक्स के नाम आपके सामने ये रहे सारे के सारे लेक्स। आपको पीपीटीज आपकी अपलोड हो जाएंगी, पीडीएफ्स आपकी अपलोड हो जाएंगी इस सेशन के बाद ही, ठीक है, आप उसको देख सकते हैं यहाँ पर। और लोकेशन इसकी कहां पर है, जो मैंने लिखी है नाम ये सारे के सारे लोकेशन आपके सामने है, जो लोकेशन मैंने डाली है ये सब लोकेशन है, नाम मैंने लिख दिया, इसके लिए तीन मैप हमारे ये इंपॉर्टेंट हो गए, ठीक है, यहाँ पर वेरी गुड, चलिए बहुत बढ़िया। अब दोस्तों हम इस मैप में हम चार चीज देखेंगे, इस मैप में हम टोटल चार चीज देखेंगे। सबसे पहले मैं शुरुआत करूंगा आपका uppcs 2021 क्वेश्चन है यहां से, ठीक है, uppcs 2019 क्वेश्चन है यहां से, यूपीएससी 17 क्वेश्चन है यहां से, ठीक है, यहां पर तो उसका मतलब आपका यूपीएससी, uppcs और वनडे एग्जाम के अंदर यहां से क्वेश्चन मिलेंगे मिलेंगे। यहां अगर ऑस्ट्रेलिया पूछता है ये कोर मैप होगा। यहां हम क्या सीखेंगे दोस्तों, यहां पर यहां सिंपल बात है, हम लोग क्या सीखने वाले हैं यहां पर, यहां हम क्या सीखेंगे दोस्तों, तीन चीज सीखेंगे। क्या क्या सीखेंगे यहां पर, सॉरी चार चीजें। डेजर्ट कौन से होते हैं, मरुस्थल कौन कौन से ऑस्ट्रेलिया में, प्लेटूज कौन से, प्लेटू को कहते हैं पठार कौन कौन से हैं, प्लेन्स मैदान कहां पर है, और पेनिनसुला प्रायद्वीप कहां पर है। चलो दोस्तों हम स्टार्ट करेंगे, डेजर्ट तो अभी देख लेंगे, हम स्टार्ट करेंगे पेनिनसुला से, प्रायद्वीप से। इसको हिंदी में कहते हैं प्रायद्वीप, ठीक है, प्रायद्वीप कहते हैं। ऑस्ट्रेलिया में तीन प्रायद्वीप इंपॉर्टेंट है हमारे पास, बहुत ज्यादा जो एग्जाम में पूछ लेता है, ठीक है। यहां पर तीन पेनिनसुला ऑस्ट्रेलिया में कौन कौन से, प्रायद्वीप का मतलब क्या होता है, जमीन का वो टुकड़ा जो तीन ओर पानी से घिरा होता है, जमीन का वो टुकड़ा जो तीन ओर पानी से घिरा होता है। तो अभी आप लोग बता सकते हैं यहां पर वो तीन जगह पानी कौन कौन सा है, क्योंकि वाटर बॉडी मैंने अभी कराया है, ठीक है, आपको इजिली पता होगा। यहां पर देखते हैं, ठीक है, यहां देखिए पहले पेनिनसुला देखते हैं हम लोग। यहां पर पहले देखिए केप यॉर्क पेनिनसुला, आर्नहम लैंड और आयर पेनिनसुला, तीन देखते हैं। देखो दोस्तों ध्यान से, मैं आपके लिए पहले मार्क कर रहा हूं। आपने देखा ये वाला एरिया जो टिप की तरह निकल रहा है, ये वाला, ये जमीन का टुकड़ा है, तीन तरफ पानी से घिरा मिलेगा आपको ये वाला, ये वाला एरिया।
ये वाला एरिया जो मैंने मार्क कर रहा हूं आपके लिए, जमीन का टुकड़ा है, तीन तरफ आपको पानी से घिरा मिलेगा ये वाला। अब आप कहोगे तीन तरफ पानी से घिरा मिलेगा, कैसे मिलेगा? मैंने अभी अभी आपको बताया है दोस्तों, आप लोग इजीली बता सकते हैं। अब क्यों, अब आपको दिक्कत नहीं होगी दोस्तों। अगर ये वाला एरिया है, इसको पहला तो उसका नाम दूं मैं, इसको क्या नाम दूं, इसको मैं नाम देता हूं आपके लिए यहां पर, सॉरी, इसको कहते हैं केप यॉर्क पेनिनसुला। क्या कहते हैं इसको? Cape York Peninsula, Cape York प्रायद्वीप। तीन तरफ पानी से घिरा है, एक तरफ पानी ये रहा गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया, अभी बताया था गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया, ये रहा गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया। ऊपर क्या है? टॉरेंस स्ट्रेट, टॉरेंस जल संधि, अभी बताया था। दो तरफ पानी और तीसरी तरफ कहता है कोरल सागर, कोरल सागर, coral sea, gulf of Carpentaria और टॉरेंस सी, तीन तरफ पानी हो गया। तो आपको ये पता है कि हमारे पास जो ये वाला एरिया है केप यॉर्क पेनिनसुला, तीन तरफ पानी कौन कौन सा है, आपको वाटर बॉडीज के नाम भी पता है क्योंकि आपने ऑलरेडी वाटर बॉडीज कर लिया, तो इसको कहते हैं परफेक्शन। ठीक है, यही चीज है। अगर जैसे देखो प्रायद्वीप तो पता है आपने तुक्का मार दिया यहां पर है, पर इसके आसपास वाटर बॉडीज कौन सी हैं वो इंपॉर्टेंट है। जैसे इंडिया में हमारे पास कहते हैं दक्षिण भारतीय बहुत पुराने हैं उत्तर भारतीयों से, साउथ इंडियन लोग हमारे पास कहते हैं इंडिया में सबसे पहले, सबसे पहले संस्कृत नहीं तमिल भाषा चलती थी। कौन सी? तमिल भाषा, ऐसा बोला जाता है। यहाँ तमिल लैंग्वेज बहुत पुरानी है, ठीक है, प्राचीन काल से है यहाँ। अब उसी तरह से अगर ऑस्ट्रेलिया में जो लोग रहते थे, एक्चुअली ऑस्ट्रेलिया का पुराना नाम था न्यू हॉलैंड। ऑस्ट्रेलिया का पुराना नाम क्या था? न्यू हॉलैंड, जिसकी खोज किसने की थी? कैप्टन जेम्स कुक और एबल तस्मान। एबल तस्मान ने आके तस्मान सी नाम दे दिया, उसने खोज की थी इसकी। और ये कहाँ के थे? नीदरलैंड के रहने वाले थे। आज नीदरलैंड कहते हैं, और इससे पहले हम इसको क्या कहते थे? हॉलैंड। क्या कहते थे? हॉलैंड। ऑस्ट्रेलिया का इसलिए पुराना नाम हो गया न्यू हॉलैंड, पुराना नाम है न्यू हॉलैंड। अब जो बेसिकली जब वो लोग आए थे खोज करने के लिए, कौन लोग? एबल तस्मान, कैप्टन जेम्स कुक ने इस, इसको खोज निकाला ऑस्ट्रेलिया को यहाँ पर 1669 के अंदर। तब इन्होंने क्या सोचा? इन्होंने सोचा यार ये ऐसा टापू है यहाँ पर जो बेसिकली ऑस्ट्रेलिया में रहने वाले आदिवासी थे, उन लोगों को इन्होंने एक जगह शिफ्ट कर दिया, बोला ये जगह तुम्हारी है, तुम प्राचीन लोग हो, यहां रहोगे और बाकी पूरा ऑस्ट्रेलिया हमारा है, हम अपने लोगों को लाके बसाएंगे। ठीक है, वो किया गया। जो वहां के प्राचीन लोग हैं उन लोगों ने अपनी वहां पर क्या किया, अपने हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से अगर देखते हैं तो ऑस्ट्रेलिया के अंदर हमारे पास ऑस्ट्रेलिया का हिस्ट्री पढ़ोगे कभी तो आपको एक चीज देखने को मिलेगी। यहां पर ये जो एरिया है ऑस्ट्रेलिया के जो प्राचीन लोग हैं वो यहां रहते हैं, इस जगह, ये जगह है ऑस्ट्रेलिया के प्राचीन लोगों के रहने की, ये वाला जगह। और ये क्या है? प्रायद्वीप पेनिनसुला, तीन तरफ पानी से घिरा है, आप देख सकते हैं। ये वाला जो जगह है यहाँ ऑस्ट्रेलिया के प्राचीन टाइम के लोग यहाँ रहते हैं इस जगह। इस जगह को हम लोग कहते हैं अरहम लैंड। क्या कहते हैं इसको? अरहम लैंड। इस जगह का नाम क्या है दोस्तों? इसको कहते हैं हम अरहम लैंड, अरहम लैंड कहते हैं। अरहम लैंड में कौन है, वहां के प्राचीन लोग। ये पेनिनसुला क्यों है, प्रायद्वीप तीन तरफ पानी से घिरा है दोस्तों। गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया ये रहा, ठीक है। यहां पर इधर देखोगे यहां पर जोसेफ बोनापार्ट गल्फ दिख रहा है और ऊपर अराफुरा सागर अभी कराया है, अराफुरा सागर, गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया और जोसेफ बोनापार्ट गल्फ, ये तीन तरफ पानी से घिरा है, यहां पर आपको पता हो गया। तो ये कौन सा अरहम लैंड हो गया हमारे पास दूसरा, ठीक है। तीसरा बात करते हैं दोस्तों हम लोग यहां पर, तीसरा आयर लेक आपने सुना था, मैंने अभी बताया था आयर लेक के बारे में आपको। देखिए ये वाला एरिया, ये आप एरिया देख पा रहे हैं, ये वाला एरिया, ठीक है, ये वाला एरिया एक दो तीन तरफ पानी से घिरा हुआ है, इस तरह से ये लेक लेक हुआ है, ये, ये वाला, ये रहा, इसको बोलते हैं हम लोग यहां पर दोस्तों आयर। ये आयर पेनिनसुला है हमारे पास, आयर पेनिनसुला, आयर पेनिनसुला, ठीक है। यहां पर ये क्या हो गया, एक दो तीन, तीन हो गए यहां पर। तो हमने क्या देखा, तीन तरह के हमारे पास यहां पर आपको क्या दिखे, तीन तरह के हमारे पास प्रायद्वीप दिखे इंपॉर्टेंट, आयर पेनिनसुला, अरहम लैंड और हमारा केप यॉर्क पेनिनसुला। अब आती है प्रायद्वीप के बाद हमारे पास बात आती है, अब लेते हैं हम पहले डेजर्ट लेते हैं। पांच डेजर्ट है हमारे पास, पांच डेजर्ट है। इन पांचों डेजर्ट के हम लोग देखेंगे इंपॉर्टेंट डेजर्ट पांचों कौन कौन से हमारे पास कहां कहां मिलेंगे। देखिए यहां पर पांचों डेजर्ट देखते हैं। देखिए यहां डेजर्ट मिलेंगे आपको, कुछ डेजर्ट यहां मिलेंगे, ये वाला, ये वाला डेजर्ट, ये डेजर्ट, ये डेजर्ट, तीन यहां मिल जाएंगे और एक यहां मिल जाएगा और एक यहां मिल जाएगा। यहां पर ये पांच डेजर्ट इस तरह मिलेंगे। तो कह सकते हैं ऑस्ट्रेलिया का टू थर्ड एरिया रेगिस्तान है, दो तिहाई, इसलिए ऑस्ट्रेलिया को कहा जाता है प्यासी भूमि का मरुस्थल कहते हैं ऑस्ट्रेलिया को। कैसे कहते हैं देखते हैं ऑस्ट्रेलिया के बारे में। यहां पर एग्जाम्पल दोस्तों, यहां पर हमारे पास ये क्या है, ग्रेट सैंडी डेजर्ट है। कौन सा है, ग्रेट सैंडी डेजर्ट है, सैंडी डेजर्ट, ठीक है। ग्रेट सैंडी डेजर्ट हमारे पास पहला वाला ये मिल गया सैंडी डेजर्ट। उसके बाद दोस्तों दूसरा वाला है ये वाला गिब्सन डेजर्ट, इसको कहते हैं हम लोग Gibson, Gibson desert, Gibson desert, Gibson desert ये वाला है गिब्सन, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नीचे की बात करेंगे, गिब्सन डेजर्ट के बाद हमारे पास ग्रेट विक्टोरिया डेजर्ट मिलेगा आपको यहां पर, Great Victoria desert, Great Victoria desert ये रहा। तो मतलब sandy desert, Gibson desert, Great Victoria desert line से है। उसके बाद ये दोनों डेजर्ट की बात करेंगे, ये है गिब्सन के हो गया या सिम्पसन हो गया, ये वाला Simpson desert, Simpson desert, Simpson desert, ठीक है। और ये वाला है हमारे पास दोस्तों Stuart Stony desert, Stuart Stony desert, ठीक है, स्टुअर्ट स्टोनी डेजर्ट। तो ये पाँच डेजर्ट हमारे पास कौन सा है? ग्रेट सैंडी डेजर्ट, आपके पास Gibson desert, Victoria desert, Simpson desert और स्टुअर्ट स्टोनी डेजर्ट। ये पाँच डेजर्ट इंपॉर्टेंट है। तो आपसे पूछे ये पाँच डेजर्ट, uppcs में क्वेश्चन क्या आया था यहाँ पर आपसे Gibson desert, Gibson desert Africa दिया हुआ था, इसमें पूछा था, इसमें आपको गलत छाटना है, गलत कौन सा वाला है। uppcs 2019 से 20 का क्वेश्चन ये वाला, पेपर चेक करना, उसमें दिखा दिया था चार डेजर्ट ये दुनिया के अंदर, जैसे अटाकामा डेजर्ट सुना होगा आपने, ठीक है, यहाँ पर इस टाइप के डेजर्ट आपके दिए थे यहाँ पर, ठीक है। तो आपके पास ये चार डेजर्ट दिए थे, उसमें एक, उसमें एक गलत तीन सही थे, ठीक है। जो गलत वाला था इसमें क्या पूछा था, यही तो पूछा था एग्जाम में, जो आपसे गिब्सन दे गिब्सन और सामने लिख देता अफ्रीका, दोस्तों गिब्सन अफ्रीका में नहीं है, गिब्सन ऑस्ट्रेलिया के अंदर है, ठीक है, यहाँ पर तो वो गलत था, वही आंसर था हमारा, गलत पूछा था इसमें एग्जाम में यहाँ। तो हमारा डेजर्ट हो गए, आप सब देख सकते हैं डेजर्ट के बारे में मैंने आपको यहाँ क्या बताया, यहाँ पहले पेनिनसुला हमारे कौन कौन से हैं और डेजर्ट कौन से हैं, ठीक है। तो हमने क्या देखा दोस्तों, ग्रेट सैंडी डेजर्ट देख लिया, गिब्सन डेजर्ट देखा, विक्टोरिया डेजर्ट देखा, सिम्पसन देखा, स्टुअर्ट स्टोनी देखा, ये डेजर्ट देख लिए। उसके बाद पेनिनसुला की बात करेंगे, अरहम लैंड देख लिया हमने, केप यॉर्क पेनिनसुला देख लिया, आयर पेनिनसुला देख लिया, यहां पर दो चीज हो गई। अब बात करते हैं हम लोग, हम लोग किम्बरले प्लेटू और बाकले टेबललैंड कहां पर है। प्लेटूस का मतलब था पठार, प्लेटू को क्या कहते हैं हिंदी में, पठार। किम्बरले का पठार यहां पर कहते हैं रेयर अर्थ मिनरल्स मिलते हैं किम्बरले प्लेटू के अंदर, और बाकले टेबललैंड हमारे पास कहां कहां पड़ेगा इसके बारे में हम लोग देखने वाले हैं। अब लोग हम लोग यहां पर देखिए, यहां देखेंगे, देखिए एग्जाम्पल, देखिए जो ग्रेट सैंडी डेजर्ट है इसके ऊपर वाला एरिया ये वाला हमारा प्लेटू है, ये वाला प्लेटू है, यहां पर एक प्लेटू यहां मिलेगा और एक प्लेटू आपको यहां मिलेगा, ये रहा, ये रहा, ये वाला प्लेटू, यहां दो प्लेटू मिल जाएंगे। ये पठार जो कलर अलग-अलग करें इसलिए कलर चेंज कर रहा हूं आपके पास, जो मैंने रेड कलर से करा है वो क्या है, पेनिनसुला प्रायद्वीप, इस कलर से है डेजर्ट से, और ये प्लेटू है हमारे पास पठार है, इसलिए कलर चेंज कर रहा हूं मैं यहां बार बार, ठीक है। तो हमारे पास ये कौन सा है, किम्बरले प्लेटू।
This one is Kimberley plateau, Kimberley plateau, ठीक है। और ये क्या है हमारे पास बाकलैंड, ठीक है, ये वाला हमारे पास क्या है, देखो किम्बरले प्लेटू देखो हमने, Barkly table land, Barkly table land, Barkly table land, ये हमारे पास क्या है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये प्लेटू वाला रीजन हो गया हमारे पास यहाँ पर, ठीक है। इतनी बात आई होप सो क्लियर हो गई यहाँ, बिल्कुल ठीक है। तो हमने तीन चीज देखी इस मैप के अंदर, पर इसमें मैंने एक मैप पे चार चीज दिखाई है आपको, शो करी है। कौन सा, पेनिनसुला प्रायद्वीप दिखा दी है, तीन प्रायद्वीप, दो हमारे पास प्लेटू देख लिए हमने यहाँ पर, और पाँच डेजर्ट देखे इसी मैप के अंदर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अगर हम बात करेंगे, अब रह क्या गया हमारे पास, ये हमने देख लिया इन दोनों के बारे में। अब कहता है प्लेन्स, नल्लाबोर प्लेन्स और ग्रेट आर्टिसन बेसन, ये मैदानी भाग है जो मैदान है दोस्तों। नल्लाबोर, नल्ला का मतलब क्या होता है, जैसे इंडिया में नल्ला मल्ला के जंगल, आंध्र प्रदेश में नल्ला मल्ला के जंगल, जब मैप इंडियन ज्योग्राफी दिखाऊँगा तब बताऊँगा, ठीक है, इसके बारे में। क्वेश्चन आता है हमारे पास, नल्ला का मतलब क्या होता है, यहाँ पर where there is no rainfall, जहाँ बारिश बिल्कुल नहीं पड़ती वहाँ नल्ला बोर प्लेन से बिना वर्षा वाला क्षेत्र वो कौन सा है। मैं कलर चेंज करके आपको दिखाता हूँ यहाँ पर, जहाँ बारिश बिल्कुल नहीं पड़ती ये मैदान। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर ये वाला ऊपर का, सॉरी ये रहा, ये जो एरिया दिख रहा है आपको, ये लगा हुआ सटा हुआ ऊपर देखो, जहाँ ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट था, बताया था मैंने नीचे समुद्र में क्या था, ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट नीचे की तरफ था, उसके ऊपर वाला इलाका कौन सा है, नल्लाबोर प्लेन मिलेगा। और एक यहाँ पर देखो, यहाँ से निकलती है एक नदी निकलती है, ये क्या है, ये कुछ वेल्स हैं, कुछ बेसन है यहाँ पर। मरे डार्लिंग नदी ऑस्ट्रेलिया की सबसे लंबी नदी है, मरे डार्लिंग, वो यहीं से निकलती, इस जगह से निकलती है, मरे और डार्लिंग, मतलब डार्लिंग मर गई कहाँ पर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर, ऐसे मान लेते हैं। तो देखो यहाँ पर ये वाला जो मैदान है, ये वाला कलर मैदान है, इसको बोलते हैं आर्टिसन बेसिन, आर्टिसन बेसिन। यहाँ से लगभग हमारे पास जो खेती बाड़ी के लिए, सिंचाई के लिए पानी आता है ऑस्ट्रेलिया में, वो इस जगह से आता है और यहीं से नदी निकलती है। ये वेल्स की तरह है, कुएँ की तरह है, यहाँ से, यहाँ से कोई नदियाँ निकलती हैं, कौन सी आपके पास, आ, मरे और डार्लिंग, मोरे एंड डार्लिंग बोलते हैं इसको, नदियाँ जो ऑस्ट्रेलिया को पानी देती हैं। तो ऑस्ट्रेलिया में ये वाला जो एरिया है, ये वाला ऑस्ट्रेलिया में सेंटर पार्ट और वेस्टर्न पार्ट रेगिस्तान का है, डेजर्ट है। यहाँ वर्षा भी नहीं होती, बारिश होती है तो बहुत कम होती है, ना के बराबर होती है, होती नहीं है।
ठीक है, रेगिस्तान में गर्मी बहुत पड़ती है और एग्रीकल्चर, सिंचाई और लोगों की जनसंख्या, जन घनत्व, डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन ऑस्ट्रेलिया में कहाँ रहती है? वो रहती है ईस्टर्न पार्ट में। जितनी बड़ी बड़ी जगह आपने सिडनी सुना होगा भी दिखाया, सिडनी यहाँ पर है, मेलबर्न यहाँ पर है, ठीक है, कैनबरा यहाँ पर है, ब्रिस्बेन यहाँ पर है, ठीक है, यहाँ पर तो जितने बड़े बड़े शहर आपने सुने होंगे लोग रहते हैं, वो सब यहाँ रहते हैं। ज्यादा आबादी कहाँ है? ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के अंदर है यहाँ पर। और पानी की व्यवस्था सिंचाई के लिए क्या है? ग्रेट आर्टिसन बेसिन, और यह है Nullarbor plain, Nullarbor plain, Nullarbor plain और ग्रेट आर्टिसन बेसिन ये वाला है, इसको ग्रेट कर देना, ये ग्रेट है, पानी बहुत देता है यहाँ पर, ग्रेट आर्टिसन बेसिन, ठीक है, यहाँ पर। तो मैंने इसमें आपको चार चीजें बताई कहां पर, एक तो मैदान बताया, मैदान दो हैं, प्लेन्स दो हैं इसके अंदर, कौन सा? नल्लाबोर मैदान और ग्रेट आर्टिसन बेसिन, ठीक है। मैंने पेनिनसुला प्रायद्वीप बताया, प्रायद्वीप तीन बताया, कौन से? अरहम लैंड बताया, केप यॉर्क पेनिनसुला और आयर पेनिनसुला बताया मैंने आपको। इसमें मैंने बताया प्लेटू दो हैं, पठार दो हैं हमारे पास, कौन से? किम्बरले प्लेटू है और हमारे पास कौन सा है? बाकले लैंड प्लेटू होता है, ठीक है, यहाँ पर। उसके बाद डेजर्ट की बात है, डेजर्ट मैंने पांच बताया, कौन कौन से हमारे पास? Great Sandy Desert, Gibson Desert, Victoria Desert, Simpson Desert और स्टुअर्ट स्टोनी डेजर्ट, ठीक है। तो ये मैप हमारे पास हो गया। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर हंसी हंसी मजाक मजाक में कितना कुछ, कितने सारे मैप हमने कर लिए यहाँ पर, स्टार्टिंग फ्रॉम हेयर। देखिए पहला मैप मैंने आपको ये कराया ऑस्ट्रेलिया का, दूसरा मैंने वाटर बॉडीज बताया आपको, सेकंड मैप वाटर बॉडीज का, तीसरा मैप मैंने लेक्स का कराया आपको, लेक्स का तीसरा मैप, चौथा मैप आपको मैंने इसमें डेजर्ट, प्लेटूज, प्लेन्स, पेनिनसुला, चौथा मैप ये करा दिया मैंने ऑस्ट्रेलिया का आपको, ठीक है, और लोकेशन भी मार्क कर दी मैंने कौन कौन सी जगह क्या क्या चीजें मिलती हैं, चौथा मैप, ठीक है। पांचवा मैप अब आता है माउंटेन एंड रेंजेस का, ठीक है, माउंटेन एंड रेंजेस का मैप आता है। हमारे पास पर्वत की बात करते हैं, हमारे पास माउंटेन कौन कौन से मिलेंगे ऑस्ट्रेलिया के अंदर यहां पर, ठीक है, कौन कौन से माउंटेन रेंजेस मिलते हैं उसके बारे में हम लोग जानेंगे अब इस डायग्राम के अंदर। यहां माउंटेन रेंजेस में जल्दी एक मिनट का पॉज ले लेंगे, आप लोग पानी वानी पी लीजिए।
देखिए अब पर्वत की बात करते हैं, माउंटेन की। दोस्तों देखो इसमें माउंटेन की बात करेंगे, पहले कुछ माउंटेन बना देता हूं आपके लिए। यहां से जो केप यॉर्क पेनिनसुला देखा था, केप यॉर्क पेनिनसुला से आते आते ये माउंटेन हमारे पास न्यू साउथ वेल्स तक एंटर कर गया, विक्टोरिया तक। यहां पर एक सेकंड, थोड़ा बड़ा बन गया, एक second, just a minute, I am just jotting down in some other manner. थोड़ा सा गैप देके बनाते हैं इसको, या इस तरह से बनेगा, हाँ थोड़ा गैप मिलेगा इसको यहाँ पर, ये रहा, ये माउंटेन बन गया हमारे पास यहाँ पर, ठीक है। कहने को हिमालय से छोटा है ये, लंबाई में हिमालय से छोटा है, पर ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा माउंटेन रेंज ये वाला है। यहाँ पर, यहाँ पर हमारे पास एक माउंटेन यहाँ पर मिल जाएगा इसके यहाँ पर, और एक माउंटेन यहाँ मिल जाएगा इस जगह, ठीक है। इसी के अंदर दोस्तों एक माउंटेन हमारे पास यहाँ इस जगह मिल जाएगा यहाँ, ठीक है। अब इन तीन माउंटेन रेंजेस को पहले हम लोग देखते हैं यहाँ पर ये कौन-कौन सी माउंटेन रेंजेस हैं और इसका नाम क्या-क्या है हमारे पास जगह-जगह यहाँ पर, ठीक है। तो एक काम करते हैं, मैं इसके आगे वाला रेंज भी थोड़ा सा बता देता हूँ आपको। यहाँ पर ये वाला एक माउंटेन रेंज यहाँ मिल जाएगा आपको, इसके आगे वाला ये पूरा क्या है माउंटेन रेंजेस मिल जाएगा यहाँ। इसके अलावा एक माउंटेन रेंज आपको यहाँ मिल जाएगा इस जगह जहां हमने देखा था, यहाँ पर स्पेंसर गल्फ के पास, यहाँ पर इस जगह, ठीक है, यहाँ पर। उसके बाद एक माउंटेन रेंज हमारे पास यहाँ मिल जाता है, एक माउंटेन रेंज यहाँ मिल जाता है हमारे पास, यहाँ पर दो माउंटेन रेंज इस तरह मिलेंगे यहाँ पर, और ये माउंटेन रेंज यहाँ मिलेगा एक यहाँ पर, और एक आपका uppcs 2019 में क्वेश्चन आया था, ये वाला, ये वाला क्वेश्चन आ चुका है यहाँ। तो हम माउंटेन की बात करेंगे इस जगह, माउंटेन रेंजेस की देखते हैं दोस्तों। ये वाला हमारे पास क्या है, हमारे पास दुनिया का नहीं ऑस्ट्रेलिया का सबसे लंबा पर्वत है यहाँ पर, पर्वत श्रृंखला, longest range of mountain Australia is Great Dividing Range, बृहत विभाजित श्रृंखला। ऑस्ट्रेलिया का सबसे लंबा पर्वत कौन सा है लंबाई के अंदर? ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। इसको क्या कहते हैं हम लोग? Great Dividing Range, Great Dividing Range, ठीक है। ग्रेट डिवाइडिंग रेंज के पास ये वाला जो माउंटेन है इसको मैं बाहर लिख देता हूं, स्पेस नहीं है मेरे पास, इसको कहते हैं न्यू इंग्लैंड रेंज। क्या है ये? न्यू इंग्लैंड। अब आपसे अगर पूछेगा न्यू इंग्लैंड रेंज क्या है, हमारे पास बहुत सारे बच्चे कहाँ पहुंच जाएंगे, यूके के अंदर पहुंच जाएंगे न्यू इंग्लैंड रेंज ढूंढने के लिए, पर न्यू इंग्लैंड रेंज यहां पर भी है, ये रहा न्यू इंग्लैंड रेंज। उसके बाद दोस्तों हमारे पास ये दो तरह के माउंटेन है। अगर इसके पास वाला ये वाला जो माउंटेन है इसको कहते हैं स्नोई माउंटेन। क्या कहते हैं इसको? स्नोई माउंटेन, स्नोई माउंटेन कहते हैं इसको, ठीक है, यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों ये वाला जो रेंज आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, ये वाला, ठीक है, इस रेंज को हम लोग, इस माउंटेन को क्या कहते हैं हम लोग यहाँ पर, इसको कहते हैं ऑस्ट्रेलियन एल्प्स। अब इसमें बड़ा कंफ्यूजन होगा आपको, ये होता क्या है, ठीक है। एल्प्स माउंटेन यूरोप के अंदर है। एल्प्स माउंटेन यूरोप की पाँच कंट्री के अंदर पड़ता है, फ्रांस, जर्मनी, ऑस्ट्रिया, स्विट्जरलैंड, ठीक है, स्विट्जरलैंड, और हमारे पास यहाँ पर पड़ता है इटली। ये पाँच कंट्री हैं ऑस्ट्रेलिया, सॉरी यूरोप की, जो यहाँ पर हमारे पास कहाँ पड़ता है, एल्प्स माउंटेन वहाँ पर। अब साउथ एल्प्स माउंटेन कहाँ पड़ेगा? साउथ एल्प्स न्यूजीलैंड के अंदर पड़ता है, और ये है ऑस्ट्रेलियन एल्प्स। कौन सा है? ऑस्ट्रेलियन एल्प्स है यहाँ पर, ठीक है, ये रहा ऑस्ट्रेलियन एल्प्स। तो snowy mountain, Australian Alps mountain, New England range, और ये वाला जो आगे पड़ता है इसको कहते हैं grey range. Grey, grey colour का नहीं है, नाम है इसका ग्रे रेंज। ग्रे रेंज क्या होता है? ग्रे रेंज होता है यहां पर, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहां पर जहां पर ये इटली की तरह टांग से निकल रही है यहां पर, ठीक है, मैं जहां मैंने आपको बताया था एनकाउंटर बे मिलेगा आपको, इन्विजिलेटर गल्फ मिलता है आपको, स्पेंसर गल्फ मिलता है यहां पर। इसी तरह से ये वाला क्वेश्चन यूपीएससी में आ चुका है एक बार, ये आपके पास आया था मार्क करने के लिए 1999 में आई थिंक पूछा गया ये क्वेश्चन ये वाला। यहां पूछा था फ्लिंडर्स रेंज कौन सा, फ्लिंडर्स, ये रहा फ्लिंडर रेंज कहते हैं इसको, Flinders range, Flinders range, Flinders range, Flinders श्रृंखला, फ्लिंडर रेंज के नाम से इसको जानते हैं यहां पर दोस्तों। यहां, यहां देखेंगे मैकडोनल्ड, मैकडोनल्ड रेंज यहां मिलेगा आपको, ये रहा मैकडोनल्ड रेंज, और ये वाला एरिया है Musgrave, Musgrave range, McDonald range और मसग्रेव रेंज आपको यहां मिलेगा, ठीक है। यहां पर, यहां आप देखोगे हैमर्सली रेंज मिलेगा, हैमर्सली रेंज, हैमर्सली रेंज। और ये वाला जो मरे, देखो मरे डार्लिंग नदी वहां पर है, पर ये डार्लिंग रेंज है, क्या है? डार्लिंग रेंज, डार्लिंग रेंज, ठीक है। ये पर्वत है कौन कौन से? ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, ठीक है, उसके बाद snowy mountain, Australian Alps, Australian Alps, Flinders range, MacDonnell range, Musgrave range, ठीक है। यहां पर हैमर्सले रेंज और डार्लिंग रेंज। एग्जाम में यह पूछा गया था कि डार्लिंग रेंज माउंटेन कहां पर पड़ता है, यह क्वेश्चन पूछा गया था। ऑप्शन आपके पास अलग-अलग थे, पर इसके अंदर कैसे ऑप्शन दिया था आपको ये तो पता है, हमारे पास ऑस्ट्रेलिया के अंदर पास चार ऑप्शन ऑस्ट्रेलिया के थे, उसमें था north east Australia, south west Australia, south east Australia और नॉर्थ वेस्ट ऑस्ट्रेलिया, ऐसे पूछा गया था। तो अगर आपको मैप पता है, लोकेशन पता है, तो आप बताओगे हमारे पास डार्लिंग रेंज जो माउंटेन है, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होके यहाँ पर ये लगा गया था डार्लिंग नदी यहाँ निकलती है इस एरिया में, मरे डार्लिंग, तो ये माउंटेन यहाँ पर होगा।
बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होके क्या लगा के आते हैं यहाँ पर, या साउथ ईस्ट लगा के आते हैं, बट एक्चुअली साउथ ईस्ट नहीं है आंसर, आंसर होगा साउथ वेस्ट। क्या है? डार्लिंग रेंज पूछा था, डार्लिंग नदी नहीं पूछी थी। डार्लिंग रेंज एक माउंटेन का नाम है और यह आ चुका है pcs के अंदर 2019-20 में, आप देख सकते हैं पेपर के अंदर, ठीक है। यहाँ पर तो आपको रिसेंटली प्री में क्वेश्चन ये वाला देखने को मिला, कौन सा? डार्लिंग रेंज। इससे एक फायदा होगा आपके एग्जाम के सीधे सीधे क्वेश्चन फंसते हैं एग्जाम में, अगर क्वेश्चन आता है तो आपको लोकेशन पता है। हम इस तरह से दुनिया के सारे कॉन्टिनेंट्स पढ़ने वाले हैं, दुनिया में जितनी भी जगह है हमारे पास, क्लाइमेटिक रीजन, नेचुरल वेजिटेशन सब पढ़ेंगे मैप के माध्यम से। आप देख सकते हैं यहाँ पर ज्योग्राफी का एक कह सकते हो तो छोटा भाई मिनी ज्योग्राफी करा रहा हूं मैप के अंदर, आपको इसमें मैप की समझ भी होगी और आपको लोकेशन भी पता चलेंगे कौन सी जगह क्या है, क्या है यहाँ पर, ठीक है। देखिए क्लाइमेट ऑफ ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, क्लाइमेट की बात करने वाले हैं हम लोग, क्लाइमेट ऑफ ऑस्ट्रेलिया की बात करेंगे दोस्तों हम लोग यहाँ पर, ठीक है। क्लाइमेट हमारे पास कैसे कैसे आएगा, क्या क्या होगा, अब देखते हैं हम इसके अंदर क्लाइमेट के अंदर। यहाँ दोस्तों आपने पढ़ा होगा, ज्योग्राफी पढ़ते हैं तो क्लाइमेट की बात करते हैं। क्लाइमेट का मतलब होता है हमारे पास जलवायु। ऑस्ट्रेलिया की जलवायु के अंदर हमारे पास किस तरह से होता है, एक मैप के द्वारा आपको समझाऊंगा। मैं बना सकता था मैप, पर उसमें टुक लॉन्ग टाइम, तो मैं आपको इसमें मैप में समझाऊंगा, इजीली समझ जाओगे और याद भी साथ साथ हो जाएगी चीजें आपको, ठीक है। यहां पर देखते हैं मानसून क्लाइमेट को मानसून जलवायु कहते हैं। यहां पर हम लोग ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट, सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट कहते हैं यहां पर, ठीक है। इक्वेटोरियल भूमध्य रेखीय सवाना होता है हमारे पास, सवाना कहते हैं। हॉट डेजर्ट क्लाइमेट होता है, मैरीटाइम क्लाइमेट होता है और मेडिटेरेनियन भूमध्य सागरीय होता है। ये क्या होते हैं आप देखिए इसके अंदर मैप, ठीक है। ये मैप हमारे पास ये इस तरह देखेंगे इसको, इसको देखो बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला मैप, क्योंकि आपका ज्योग्राफी के लिए बहुत काम आने वाली चीजें ये। एग्जाम्पल देखिए, अगर आपने देखा सबसे पहले देखते हैं इक्वेटर। इक्वेटर भूमध्य रेखा वो जगह होती है जहां 12 महीने बारिश पड़ती है हमारे पास। कौन कौन सी जगह, अब देखिए दोस्तों यहां पर जब लिखा है इक्वेटोरियल वेदर है, इक्वेटोरियल क्लाइमेट है, 12 महीने बारिश कहां पड़ेगी, तो ये वाला टिप देख रहे हो ऊपर का, केप यॉर्क पेनिनसुला, अभी बताया केप यॉर्क पेनिनसुला का कुछ ये वाला पार्ट, थोड़ा थोड़ा पार्ट अरहम लैंड का, अरहम लैंड का थोड़ा थोड़ा पार्ट यहां पर ऐसी जगह है ऑस्ट्रेलिया में जहां 12 महीने बारिश होती है। कहां पर? ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी, क्योंकि वहां इक्वेटोरियल हॉट वेट क्लाइमेट मिलता है, क्योंकि इक्वेटर ऑस्ट्रेलिया भी कहां है, ट्रॉपिकल रीजन के अंदर पड़ता है, ठीक है। यहां पर उसके जस्ट नीचे उतर के आएंगे, ये वाला आप देखो ब्लूइश कलर, यहां पर ये ट्रॉपिकल क्लाइमेट है, ट्रॉपिकल उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है। यहां पर देखो ये वाला एरिया, देखो इसलिए मैंने मार्क दिया हुआ है, यहाँ वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया दिख रहा है, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया का ये वाला एरिया खत्म हुआ, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया, नॉर्दर्न टेरिटरी का एरिया और क्वींसलैंड का एरिया यहां तक, मतलब तीन राज्यों के अंदर इस तरह से एक्सपैंड हुआ है ये वाला क्लाइमेट। इसको कहते हैं tropical climate, tropic of Cancer, tropic of Capricorn कहते हैं, उस तरह का क्लाइमेट है यहां पर। तो देखो सिंपल है, मानसून क्लाइमेट भी बोल सकते हैं किसको हम लोग, इक्वेटोरियल को यहां पर। यहां पर उसके नीचे हमारे पास क्या है, ये वाला हमारे पास एरिया है, हमारे पास कौन सा ट्रॉपिकल क्लाइमेट है। ट्रॉपिकल के जस्ट नीचे जो डेजर्ट रीजन हमारे पास, वहां सब ट्रॉपिकल रीजन मिल जाएगा, सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट ये रहा। ये वाला जो कलर देख रहे हैं आप लोग, ये वाला सब ट्रॉपिकल, इसको कहते हैं उपोष्ण कटिबंधीय, हिंदी में कहते हैं उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु मिलती है यहाँ पर इस बेल्ट में यहाँ पर। तो देखो कितना सिंपल है याद करना मैप के माध्यम से, आप देख सकते हैं यहाँ पर सबसे equator, equatorial, tropical, sub tropical, simple है। अगर मैप बनाने को आपको देखा चुटकियों में आप बना दोगे मैप को, ठीक है, बिल्कुल समय नहीं लगने वाला मैप बनाने के अंदर यहाँ पर, क्योंकि अगर थोड़ी भी समझ इसके अंदर है। मैंने बताया ऑस्ट्रेलिया का दो तिहाई भाग रेगिस्तान है। दोस्तों रेगिस्तान कहाँ है, जो ये देख रहे हो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया, साउथ ऑस्ट्रेलिया, इस कलर को, ये पूरा रेगिस्तानी भाग है, डेजर्ट है, यहां पर लोग नहीं रहते। इस रेगिस्तान का सबसे बड़ा शहर है माउंट ईसा, माउंट ईसा करके एक शहर है यहां पर सबसे बड़ा। और इस रेगिस्तान के अंदर ही हमारे पास क्या है, ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ी झील पड़ती है, कौन सी है, मैंने भी आपको बताया है, लेक आयर लेक, ठीक है, यहाँ पर आयर लेक है, यहाँ पर इस जगह पूरा रेगिस्तान है इस कलर में। तो दोस्तों क्या कहता है, डेजर्ट हमारे पास कहाँ है, ये पूरा डेजर्ट वाला रीजन है, ठीक है, यहाँ पर। उसके बाद डेजर्ट के बाद दोस्तों ये घास के मैदान मिलेंगे। अब वो रेगिस्तान के चारों तरफ क्या घास के मैदान, अभी सुना होगा आज से साल डेढ़ साल पहले ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में आग लग गई, और भीषण आग, इतनी तप, इतनी तपती उस आग के अंदर कि आसपास में पपुआ न्यूगिनी वाले देख रहे दूरबीन से आग ऑस्ट्रेलिया की दूरबीन से देख सकते थे वहां पर आसपास के टापू वाले, तो इतनी भयानक आग। अब वो आग कहां रेगिस्तान में लगेगी भैया, पेड़ पौधा नहीं है, उसके रेगिस्तान को सराउंड कौन करा हुआ है, घास के मैदान, उन घासों में आग लग गई और वहां से जान, जंगली जानवर मारे गए। वो घास के मैदान कहां मिलेंगे, ये रेगिस्तान वाला एरिया जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, ये जो घिरा हुआ है यहाँ, ये वाला एरिया जो ये कलर देख रहे हो आप लोग यहाँ पर, नॉर्दर्न टेरिटरी वाला, क्वींसलैंड वाला, न्यू साउथ, ये वाला, ये वाला पूरा घास का मैदान है। यहाँ पूरी तरह चारों तरफ घासें मिलेंगी, यहाँ पर ग्रासलैंड मिलेगा, आप देख सकते हैं यहाँ पर कौन सा है, ग्रासलैंड। और ग्रासलैंड के पास ऊपर जब ट्रॉपिकल रीजन में जाओगे वहां जंगल मिलेंगे, वहां जंगल में मंगल होता है तो क्या है, जंगल मिलेंगे कहां पर, यहां पर। तो हमने कितने आसानी से कितना सारा पार्ट हमने कवर किया, इसके अंदर क्या किया हमने देखा, equatorial, tropical, sub tropical, grassland और डेजर्ट। देखो चार पार्ट अभी कवर हो गए फटाफट, ठीक है, यहाँ पर। उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर फिर हमारे पास ये वाला जो रीजन आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, ये वाला रीजन, ठीक है, यहाँ पर टेम्परेट ग्रासलैंड जो ब्लू ब्लू देख रहे हैं यहाँ पर, ये मेडिटेरेनियन टाइप का ठंडा मौसम है, यहाँ ठंडा मौसम रहता है यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में औरों की अपेक्षा। नीचे जो ब्लू कलर का देख रहे हो इसको मेरीटाइम क्लाइमेट भी कहते हैं यहाँ पर। जहां तस्मानिया पड़ा है, तस्मानिया की राजधानी होबार्ट होती है, अभी बताया होबार्ट होती है हमारे पास यहाँ पर। आपकी विक्टोरिया की राजधानी मेलबर्न होती है, अभी बताया मेलबर्न आपको यहाँ पर। मेलबर्न की क्या ठंडा इलाका है औरों की अपेक्षा तुलना में, यहाँ मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ कल्टिवेशन मिलता है यहाँ पर आपको दोस्तों, क्या टेम्परेट रीजन है, ठंडा इलाका, ठीक है। तो हमारे पास क्लाइमेट की बात करते हैं, सिंपल है, आपको माइंड अपना दो मिनट शांत रखिए, ध्यान तो सुनिए। हमने ऑस्ट्रेलिया में क्या सीखा क्लाइमेट के अंदर, ऊपर इक्वेटोरियल मिलेगा, फिर ट्रॉपिकल मिलेगा, फिर सब ट्रॉपिकल रीजन मिलेगा, उसके बाद फिर ग्रासलैंड मिलते हैं, फिर क्या डेजर्ट मिलते हैं, और फिर हमारे पास क्या मिलता है लास्ट में हम बात करते हैं यहाँ पर टेम्परेट रीजन, शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र मिलता है यहाँ पर। तो ये वाला मैप हमारा हो गया।
अब नेचुरल वेजिटेशन की बात करते हैं, प्राकृतिक वनस्पति। ऑस्ट्रेलिया में कौन कौन सी प्राकृतिक वनस्पति मिलती है यहां पर, ठीक है, यहां देखिए ये आपका मैप देखा आपने। सबसे पहले हमारे पास जहां पर बारिश बारह महीने होगी वहां क्या होगा, सदाबहार वन, रेन फॉरेस्ट मिलेंगे। तो कहां थे हमने देखा था, यहां इस इलाके में बारिश ज्यादा थी, तो ये वाला जो एरिया दिख रहा है यहां पर, ये वाला एरिया जो ये इसके अंदर है, ये क्या है, सदाबहार वन, जो डार्क कलर में रेन फॉरेस्ट, ठीक है, यहां पर। फिर उसके बाद ये वाला कलर है ओपन फॉरेस्ट वाला, इसके आसपास सदाबहार वन, यहां पर, यहां भी ये जंगल वाला एरिया, जंगलों से घिरा हुआ है ये वाला एरिया, यहां पर ये क्या है, जंगलों से घिरा हुआ एरिया, ठीक है। यहां पर जो येलो कलर देख रहे हो आप लोग, येलो में भी दो पैचेस हमारे पास, ये वुडलैंड, यहाँ पेड़ ही पेड़ मिलेंगे, पेड़ों में जंगलों में आग लगी थी वो यहाँ लगी थी, पेड़ पेड़ मिलेंगे, वुडलैंड यहाँ मिलेगा आपको, ठीक है। यहाँ उसके बाद दोस्तों आपने देखा ग्रासलैंड, ठीक है, ग्रासलैंड हमारे पास ये घास के मैदान नॉर्मली हमारे पास यहाँ दिखेंगे ग्रासलैंड। और डेजर्ट रीजन आप देख सकते हैं, डेजर्ट हमारे पास ये डेजर्ट रीजन है, ठीक है। यहाँ पर स्क्रब लैंड आपको पता है, यहाँ पर स्क्रब जो झाड़ फूस मिलेंगे आपको वो ये रहे, झाड़ पेड़ मिलेंगे, मतलब झाड़ियां लंबी लंबी ऊंची ऊंची हो जाती हैं, स्क्रब लैंड हमारे पास ये रहा। और एल्पाइन वेजिटेशन वाला हमारे पास ये रहा, एल्पाइन वेजिटेशन ये रहा आपके पास एरिया, ठीक है। तो वेजिटेशन के अंदर टॉपिक में पढ़ेंगे वो तो वेजिटेशन पर आपको मैप के माध्यम से आपको मार्क करना है। सपोज that आप लिख रहे हो ऑस्ट्रेलिया के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के बारे में आपने tropical rain forest of the world, ठीक है, tropical rain forest of the world में क्या ऑस्ट्रेलिया नहीं आएगा? या प्री का क्वेश्चन बन गया, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में ऑस्ट्रेलिया नहीं आता। भैया नहीं क्यों नहीं आता? आता है, रेन फॉरेस्ट है यहाँ पर, आप देख सकते हैं मार्क करके ये रहा रेन फॉरेस्ट। तो प्री का क्वेश्चन बन गया uppsc का यहां से। तो इस तरह से हमारे पास ये इसके माध्यम से हम लोग आंसर्स निकाल सकते हैं। विंड्स की बात करते हैं, हवा, ये आपका होमवर्क होगा। यहाँ पर आपको हवाएं पढ़नी है, ये आपका टॉपिक के अंदर है। यहाँ मैप से इसका लिंक इसलिए नहीं है क्योंकि ये आपके पास मैप में देख सकते हो, मैप के अंदर कौन सी कौन सा राज्य कहां पर, राज्य बता चुका हूं ऑलरेडी, ये आप पढ़ सकते हो। विंड्स ये आपको मैंने एक्स्ट्रा दिया है, ये प्लस पॉइंट है आपका। इसके अंदर मैं आपको कुछ स्टैटिक पोर्शन भी दे रहा हूँ टॉपिक के बाद, ठीक है। यहाँ पर उसके बाद जनजातियां, कौन कौन सी जनजातियां रहती हैं ऑस्ट्रेलिया में? अरंटा, अरंटा, गुरुंजी, ये आदिवासी हैं जो ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, आप देख सकते हैं गुरुंजी ये रहे, ठीक है, यहाँ पर। और के लोकेशंस की आप देख लेना यहाँ पर, इसमें देखिए टिबी, टिबी जनजाति वाले लोग बहुत पाए जाते हैं ऑस्ट्रेलिया में, किस जगह पाए जाते हैं आप देख सकते हैं इसके अंदर, ये टिबी, ठीक है, यहाँ पर। और वल्पुरी, वल्पुरी आदिवासी कहां कहां मिलेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर, किस तरह बॉनफायर डांस कर रहे हैं वल्पुरी वाले, ये सब आपको पढ़ना है यहाँ। तो इसी के साथ हमारे पास ये मैप कंप्लीट हुआ, पर उसमें मैं आपको दिखा दूं, मैंने आपको कितने मैप खाली एक क्लास के अंदर कवर कराए। यहाँ पर मैंने बोला हंड्रेड प्लस मैप, अब आप खुद अंदाजा लगाइए कि हमारा हंड्रेड प्लस मैप होगा या नहीं होगा। आप देख सकते हैं अभी खाली मेरा सिर्फ ऑस्ट्रेलिया चला है आज की क्लास में। अगली क्लास में South America, North America, Africa, इसी तरह लेकर आऊंगा एक एक पॉइंट आपको। इसको एक एक पॉइंट आपके क्लियर होगा। देखिए यहां पर ध्यान से हमने मैप की बात की तो हमारे पास मैप कितने हुए। सबसे पहले हमने क्या देखा, सबसे पहला मैप हमारे पास कौन सा था? राज्य। ऑस्ट्रेलिया में कौन कौन प्रोविंसेस, कैपिटल, पहला मैप, ठीक है। स्टेट होने के बाद हमारे पास दूसरा मैप हमारे पास कौन सा? वाटर बॉडी आया। कौन कौन सी वाटर बॉडीज ऑस्ट्रेलिया को सराउंड करती हैं, वाटर बॉडीज, ठीक है। वाटर बॉडीज के बाद लेक्स आया, तीसरा मैप, लेक्स, झीलें, झीलें देखी, तीसरा मैप। चौथा मैप हमने देखा इसके अंदर हमारे पास डेजर्ट, प्लेटूज, प्लेन्स और पेनिनसुला, चौथा मैप, ठीक है, चौथा मैप हुआ हमारे पास। पांचवा मैप आया माउंटेन और रेंजेस, पांचवा मैप हो गया, ठीक है। उसके बाद हमारे पास सिक्स्थ मैप की बात करेंगे दोस्तों, सिक्स मैप क्लाइमेट देखा हमने, सेवेंथ मैप हमने देखा इसमें वेजिटेशन, ठीक है। दोस्तों आज की क्लास के अंदर सिर्फ हमने क्या देखा, टॉप सेवन जगह देखी, सेवन मैप्स देखे सिर्फ एक क्लास के अंदर। इसी तरह कहीं दस मैप लगे, कहीं बारह मैप लगेंगे, कहीं छह मैप भी लगेंगे। तो हम लोग तो टॉपिक कवर करेंगे एक सिस्टमेटिकली करके। इसलिए अगर अभी तक आप बैच में नहीं हो एनरोल, अपने दोस्तों को इन्फॉर्म कीजिए, जल्दी बैच में एनरोल हो जाइए फटाफट, क्योंकि ये बैच हमारे पास लिमिटेड सीट्स हैं, यहाँ पर जितने आ जाएंगे first come first serve basis चल रहा है अभी, ठीक है यहाँ। और ये मैप इतना डेप्थ में आपको कहीं नहीं मिलेगा, इतना डेप्थ के अंदर चीजें। चलिए दोस्तों मिलते हैं। जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे, घर पे स्वस्थ होंगे। जल्दी जल्दी आएंगे फटाफट दोस्तों। आ, दोस्तों आपको पता है, आप ही आपने देखा मैप सीरीज देखा। मैप सीरीज के अंदर हमारे पास सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज क्या है यहाँ पर, ये वाला मैप सीरीज में सौ से ज्यादा मैप आपको मिलेंगे। यहाँ पर आज आपके पास चौबीस घंटे का डिस्काउंटेड रेट है, ठीक है। यहाँ पर मात्र तीन सौ उनचास रुपए में आपको ये मैप सीरीज मिल जाएगा। pcs की टेस्ट सीरीज भी आपको डिस्काउंटेड रेट में मिल जाएगी आज चौबीस घंटे के लिए, आपको आज से लेके कल रात के बारह बजे तक आपको मिलेगा ये चौबीस घंटे के लिए। इसके अलावा मैप सीरीज सी सेट का बैच लोग इस पर डिस्काउंट चल रहा है, तो दोस्तों जल्दी लाभ उठाइए। उसके लिए डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपके पास यहाँ पर क्या पड़ा है डिस्क्रिप्शन, हमारे पास लिंक पड़ा हुआ है यहाँ पर किस चीज का, हमारे पास गूगल, गूगल प्ले स्टोर से आप exam drishti का ऐप को इंस्टॉल करेंगे, वहां आपको लिंक मिलेगा, क्लिक कीजिए, अपने मोबाइल में exam drishti को इंस्टॉल कीजिए और भरपूर लाभ उठाइए मैप सीरीज का। यहाँ पर आपके कोई भी एग्जाम हो, एसएससी से लेकर आपका ias का मेंस और ऑप्शनल तक हो, यहाँ मैप सीरीज काम आने वाली है। अभी तो आप इससे भी एक झलक देखिए ऑस्ट्रेलिया की, इंडिया के अंदर आएंगे तो आपको खुद बोलोगे, आश्चर्यचकित हो जाओगे कि भारत में ये भी है क्या, हमने पहली बार सुनना है भारत का इतना कुछ है इंडिया के अंदर। दोस्तों जीवन गुजर जाएगा, भारत पूरा नहीं घूम पाओगे, ठीक है। जल्दी कीजिए, आज रात मतलब कल रात को बारह बजे तक मैप सीरीज में हैवी डिस्काउंट है आपके पास। बिल्कुल नए सेशन में दोस्तों भी जुड़ना है आप लोगों को। अभी नया सेशन स्टार्ट होने वाला है मेरा, साइक्लोन, एंटी साइक्लोन, चक्रवात। आज बताऊंगा दुनिया में तूफान कैसे आता है। अभी हम स्टार्ट करते हैं सेशन को, तब तक के लिए दोस्तों।